नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से chanakya niti के एक और ज्ञानवर्धक और महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, औरत के ऐसे ढंग पति को रातों रात करोड़पति से रोडपति बना देते हैं। साथ ही साथ जब घर में होने लगे यह गलतियां तो आपको गरीब होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती है। दोस्तों, हर व्यक्ति की सुख समृद्धि काफी हद तक ऐसी स्त्री पर निर्भर करती है जो घर के सारे काम करे और सभी का ख्याल रखे। लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जो महिलाओं को नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने पर महालक्ष्मी कभी नहीं आती हैं। दोस्तों, प्राचीन काल से ही घर की बहू बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना गया है। ऐसी मान्यता है कि एक स्त्री घर को स्वर्ग या नरक बना सकती है। हमारे शास्त्रों में बहू बेटियों की कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताया है कि जिनकी वजह से खुशहाल परिवार भी नरक के समान हो जाता है। घर में दरिद्रता आती है। ऐसे में जानिए औरतों की कुछ गलतियों के कारण खुशहाल और करोड़पति परिवार भी कैसे भिखारी बन जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और यदि आप मित्रों रोजाना इसी प्रकार के धार्मिक और नॉलेजेबल वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस। दोस्तों, नंबर एक है, जिस घर की औरतें अगर खाना खाते समय पांव को हिलाती रहती हैं तो वह घर कभी भी बर्बाद हो सकता है। महालक्ष्मी रूठ सकती हैं। परिवार में तनाव आदि, किसी बड़े मुखिया की नौकरी भी छूट सकती है। और मित्रों, नंबर दो है, जिस घर की महिलाएं झाड़ू को पैर से लगाती हैं या पैर से ठोकर मारती हैं या जानवर को मारती हैं, वहां कभी भी लक्ष्मी का वास नहीं हो सकता। ऐसे घर में हर वक्त बीमारी परेशानी छा जाती है। माना जाता है कि झाड़ू में देवी लक्ष्मी का वास होता है। और मित्रों, नंबर तीन है, चूल्हे पर झूठे बर्तन या कढ़ाई को गैस पर झूठा छोड़कर अगर कोई महिला सो जाती है तो ऐसे घर में लक्ष्मी कभी नहीं आती। ये गरीबी और दुखों का बहुत बड़ा कारण है। इसलिए रात को चूल्हे पर झूठे बर्तन ना रखें, बर्तन को तुरंत धो डालें, क्योंकि बर्तन भी श्राप देते हैं। और मित्रों, नंबर चार है, ठोकर से दरवाजा जिस घर की महिला खोलती है या बंद करती है, वहां भी धन की देवी माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। इसीलिए आपके घर में अगर ऐसा होता है तो तुरंत उसे रोक दें, यह विनाशकारी हो सकता है, क्योंकि महालक्ष्मी का आगमन यहीं से होता है। और मित्रों नंबर पांच है, अगर आपके घर की महिला घर की दहलीज पर बैठकर भोजन करती है तो इससे घर की बर्बादी का कारण बढ़ता है। हिंदू शास्त्रों में इसे बेहद अशुभ माना गया है। और मित्रों नंबर छह है, जिस घर की महिला रात या शाम को झाड़ू लगाती है तो उस घर में दरिद्रता आती है, इसलिए इस आदत को छोड़ दे। खासकर बृहस्पतिवार के दिन पोछा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि बृहस्पतिवार जब कमजोर पड़ते हैं तो घर में विनाशकारी गरीबी आती है। और मित्रों नंबर सात है, अगर किसी घर की महिलाओं को देर तक सोने की आदत है तो वह घर और परिवार के लिए अशुभ हो सकता है। देर तक सोने वाली स्त्री अपने पति, उसके परिवार और ससुराल वालों के लिए और असफलता का कारण बनती है। परिवार में मृत्यु भी हो सकती है। और मित्रों नंबर आठ है, जिस घर की महिला सुबह उठकर अपने घर का आंगन साफ करती है, ऐसे घर में देवी लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। घर की महिलाओं को सुबह उठने के बाद आंगन में पानी छिड़कना चाहिए और साफ करना चाहिए। तुरंत पूजा पाठ भी करना चाहिए। सच मायने में महालक्ष्मी ऐसा ही घर में वास करती हैं। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियो बस यहीं तक था।